Hello friends, welcome to the Koustabh mom's kitchen. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लेके आई ढेर सारा सब्जी से बनी ये nasta ki recipe, जो कि आप लोग एक बार सुबह में बना लेते हो ना तो सारा दिन निश्चिंत रहते हो, क्योंकि ये बच्चों को आप टिफ़िन में भी दे सकते हो, ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हो। और ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और टेस्टी भी है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग देर ना करते हुए फटाफट से रेसिपी देखना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हो, सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है वेजिटेबल्स। आप अपने मनपसंद का कोई भी ले सकते हो वेजिटेबल्स, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिया था क्वास, केला, बीन्स और थोड़ा सा लिया था मटर। तो इन सभी को अच्छी तरह से छोटे छोटे पीसेस में इस तरह से मैंने कट कर लिया था और इसको धो करके रख लिया था एक बाउल में। और इसको नॉर्मली डाल लेंगे ब्लेंडिंग जार में। और आप लोग देख सकते हो, इसका मैंने यहाँ पर के बना रखा है प्यूरी। तो बस ब्लेंडिंग जार में डाल के नॉर्मली इसमें पानी वानी कुछ नहीं डालना, क्योंकि सब्जियाँ में ऑलरेडी पानी होती है। तो बस इसका नॉर्मली एक पेस्ट बना लेना है। और जो ये बचा हुआ है ना, इसको भी मैं इसमें डाल करके इसका भी इसी तरह से एक फाइन पेस्ट बना करके रेडी कर लूँगी। तो ये देखिए, इसका भी इसी तरह से मैंने बना लिया है पेस्ट। तो वह सारी सब्जियाँ का इस तरह से बहुत ही स्मूथ सा बनाना है पेस्ट। अब इसमें थोड़ा सा हम लोग डालेंगे पानी। तो आप लोग देख सकते हैं, एक कटोरी जितना इसमें डाल दिया है पानी। और सब्जियों में ना पानी को अच्छी तरह से हम लोग मिक्स कर लेंगे, यानी कि सब्जी की प्यूरी में। तो अब चलिए इसमें हम लोग डालते हैं थोड़े से बेसन। तो मैंने यहाँ पर लिया है बेसन, तो बेसन इसमें डाल देंगे 4 चम्मच। तो जितना हम लोग लिए हैं ना बेसन, उसका हम लोग आधा लेंगे चावल का आटा। तो बस 4 चम्मच लिया था बेसन, तो 2 चम्मच हम लोग ले लेंगे चावल का आटा। अगर आप लोग चावल का आटा नहीं खाना चाहते हो तो थोड़े से सूजी को पीस करके डाल सकते हो, यानी कि सूजी का पाउडर बना करके इसमें डाल सकते हो, अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो। और अच्छी तरह से सब्जियों में इन दोनों चीज़ों को कर लेंगे मिक्स, लम्स फ्री होने तक। तो ये देखिए, अच्छी तरह से यहाँ पर मिक्स हो चुकी है। अब मैं यहाँ पर डाली बेकिंग पाउडर। ध्यान रखना है बेकिंग पाउडर डालना है, बेकिंग सोडा नहीं। और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डालेंगे नमक, और यहाँ पर डाली थोड़ी सी हींग, और ऊपर से थोड़े से डालेंगे चिली फ्लेक्स। चाहो तो हरी मिर्च भी डाल सकते हो, बट मैंने थोड़ा सा डाला चिली फ्लेक्स। और अच्छी तरह से सभी चीज़ों को आपस में वापस से इसको भी मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, सभी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। इसको रखेंगे 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए। तब तक आगे के हम तैयारी कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर लिया है आलू, और इस तरह से आलू को ग्रीस कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक उबला हुआ आलू और थोड़े से ले रही हूँ पनीर। तो आलू और पनीर को अच्छी तरह से हम लोग ग्रीस कर लेंगे हाथों से। चाहो तो आप मैश भी कर सकते हो।
तो बस इसी तरह से आलू और पनीर को भी मैश कर लिया था, यानी कि ग्रीस कर लिया था। तो ये देखिए आलू और पनीर हमारी बहुत ही अच्छी तरह से ग्रीस हो चुकी है। अब इसमें हम लोग डालेंगे थोड़े से नमक। तो ध्यान रखकर नमक यहाँ पर थोड़ा ही डालना है। और थोड़े से डालें लाल मिर्च का पाउडर और यहाँ पर डाली थोड़े से गरम मसाला। तो गरम मसाला क्वान्टिटी थोड़ा सा ज़्यादा रखा है, 1 चम्मच जितना गरम मसाला इसमें डाला था। और अच्छी तरह से हम लोग इसमें कर लेंगे मिक्स। यहाँ पर भी आप लोग को हरी मिर्च पसंद है तो डाल सकते हो, प्याज पसंद है तो वो भी डाल सकते हो। तो हरी मिर्च प्याज यहाँ पर आप लोग डाल सकते हो, मैंने नहीं डाला था, बस इसको सिंपल ही रखा था। तो ये देखिए सभी चीज़ आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है। अब ऊपर से मैं डाली थोड़े से चीज़। तो मेरे पास ना इस तरह का चीज़ था, स्लाइसेस में था चीज़, तो मैं इसको इस तोड़ करके इसमें मिक्स कर लूँगी आलू और पनीर में। अगर आपके पास किसी भी तरह का चीज़ हो तो डाल सकते हो। तो ये देखिए चीज़ को भी यहाँ पर अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया था। अब चलेंगे हम लोग गैस की तरफ। तो गैस के ऊपर मैंने डाल दिया है पैन गर्म होने के लिए। अब इसमें डालें बटर। तो 1 चम्मच इसमें डाल दिया था बटर और अच्छी तरह से बटर मेल्ट होने तक हम लोग रुकेंगे। तो जब बटर हमारी मेल्ट हो जाएगी तब चारों तरफ पैन में फैला लेंगे, यानी कि जितना बड़ा हम लोग इसका बनाएंगे ना नाश्ता उतना दूर हम लोग इसको फैला लेंगे पैन में। तो ये देखिए इसमें इसको डाल देंगे, जो कि हम लोग सब्जी बेसन और चावल का आटा का जो घोल तैयार किया था ना, उसी को हम लोग इस तरह से इसको डाल देंगे और बस इस तरह से हम लोग फैला देंगे। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने यहाँ पर फैला दिया है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसमें डालेंगे स्टफिंग। तो जो कि हम लोग आलू पनीर और चीज़ का जो तैयार किया था ना, वही वाला इसमें इसके ऊपर से हम लोग डाल देंगे। तो हाथों से थोड़ा सा इसको ठीक कर लेंगे आलू को, यानी कि बाइंड कर लेंगे और इस तरह से एक तरफ इस डाल देंगे। अब क्या करेंगे, इसको डालने के बाद इस तरह से इसको इसमें चिपका देंगे, तो हमारी आलू बिल्कुल भी इसमें से नहीं निकलेगी।
तो बस इसको अलटते पलटते हुए इसको क्रिस्पी होने तक इसको सेक लेना है। तो आप लोग देख सकते हो इसका कलर एकदम चेंज हो चुका है, एकदम गोल्डन ब्राउन इसका कलर आ चुका है। तो बस इसको हम लोग निकालेंगे एक प्लेट में और जो बाकी बचा हुआ है ना फ्रेंड्स, सेम इसी तरह से हम लोग इसको भी कर लेंगे। तो बस इसी पैन में वापस से हम लोग थोड़े से डालेंगे बटर और इसको पहले मेल्ट करेंगे, चारों तरफ फैला लेंगे और इस तरह से सारे नाश्ता हम लोग बना करके कर लेंगे रेडी। तो ये देखिए हमारे नाश्ता बन करके हो चुकी है रेडी। तो मैंने आप लोगों को एक ही दिखा रही, तो बाकी मैंने आप लोगों को नहीं दिखाया था। बाकी भी मैंने इसी तरह से बना करके रख लिया था। आप चाहो तो ऐसे भी खा सकते हो, बट ये थोड़ा सा ना बड़ा साइज़ का था, इसीलिए मैं आप लोग को यहाँ पर दिखा रही कट करके। तो ये देखिए अंदर से कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। स्पेशली ना बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली, क्योंकि हम लोग इसमें डाले चीज़, तो चीज़ ना बच्चे लोग को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। आप ये नाश्ता किसी भी चीज़ के साथ खा सकती हो, चाय के साथ खा सकते हो, कोई भी चटनी, ग्रीन चटनी, सॉस वगैरह किसी भी चीज़ के साथ जो भी आपको लोग को पसंद हो उस चीज़ के साथ ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी। और ये बच्चों को टिफ़िन में देते हो तो बच्चे बहुत ही मज़े से खाने वाले हैं ये नाश्ता। और इसमें ढेर सारा हम लोग सब्जी डाले हैं तो ये स्पेशली बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो इस तरह से आप भी ट्राई कर सकते हो फ्रेंड्स। रेसिपी अच्छी लगी होगी तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। अगर प्लीज़ फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल पर, अगर नहीं आते तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के ऑल कर देना ताकि मेरी हर रेसिपी की वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो okay friends, thank you, thanks for watching, bye bye.